मैं Randhir Sengar और स्वागत है मेरे चैनल में। और चैनल के इस एपिसोड में या इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे जो तीन मूवी नई नई आई है, the vaccine war, Fukrey 3, Chandramukhi और Skanda का भी हम वर्णन करेंगे और उसके साथ jawan का भी। तो कुल मिलाकर पांच मूवी हो जाती है। हम पांचों मूवी का जो कल संडे के दिन कमाई हुई उस पे देखेंगे कि कौन सा विनर है, कौन मूवी कितनी कमाई की, उसकी ऑक्यूपेंसी के ऊपर भी हम चर्चा करेंगे और उसके पिछले दिन की ऑक्यूपेंसी के ऊपर भी चर्चा करेंगे, जो उस अपने पहले वाले दिन और उसके अगले दिन मतलब कल सैटरडे और संडे में दोनों के ऑक्यूपेंसी में क्या अंतर आया और क्या बदलाव आया और उससे उसके जो आगे आने वाले दिन में उसमें क्या परिवर्तन देखने को मिलेगा, इस सारे बातों पे हम चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं ये आप लोगों से ज़रूर निवेदन करूंगा कि अगर मेरा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता हो तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करिए, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों, मैं इसलिए बोल रहा हूं कि ये वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगता है। जो मैं वीडियो लेके आता हूं तो पहले मैं रिसर्च करता हूं, पढ़ता हूं और फिर मेरे को मुझे क्या लगता है इस पे मेरा क्या टेक होना चाहिए उसके ऊपर मैं बोलता हूं कि इस जो सारे डाटा है उस पे मेरा क्या मन है या मेरा क्या कहना है और मैं क्या आकलन लगा सकता हूं इन फ्यूचर। कई बार आकलन गलत भी होता है, कई बार सही भी होता है, लेकिन पढ़े लिखे समाज में ये काम है आकलन करना, एनालिसिस करना। अगर एनालिसिस करना छोड़ देंगे तो फिर डाटा का मतलब क्या है? डाटा तो इसलिए होता है कि उस पर एनालिसिस करें और भविष्य के गर्व से निकाल के लाएं कि क्या हो सकता है, फ्यूचर में क्या होना चाहिए। तो चलिए देर नहीं करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम jawan मूवी के साथ स्टार्ट करेंगे, क्योंकि jawan इस समय अभी तक अपने डे 24 तक, जो कि ऑफिशियल डाटा आ चुका है, उस दिन उसका फोर्थ सैटरडे था, आज तक वो एक बॉक्स ऑफिस के रिपोर्ट के हिसाब से हिंदी सिनेमा के इतिहास में इतनी कमाई करने वाली इतने दिनों में, कम दिनों में कोई मूवी नहीं है। और इन्होंने एक पोस्टर भी कल जारी किया कि हिंदी सिनेमा के इतिहास में, मैं वर्ड टू वर्ड बता देता हूं आपको, highest grossing Hindi film in the history of Hindi cinema, और उसने ओरिजिनल लैंग्वेज बोला, मतलब हिंदी लैंग्वेज का। कहने का क्या मतलब है, इन्होंने जो कमाई किया है वो बॉक्स ऑफिस के रिपोर्ट के हिसाब से आज तक के हिंदी सिनेमा में किसी ने भी इतनी कमाई नहीं की। तो सबसे पहले उसको रखते हैं। तो जैसा कि मैंने चौथे दिन, मतलब उसका जो फोर्थ सैटरडे था लेकिन चौबीसवां दिन था, मैंने बताया था कि इसने हिंदी से केवल कमाया था 538 पॉइंट सिक्सटी सेवन लाख, मतलब 538 करोड़ और सड़सठ लाख रुपया। और तमिल तेलुगु से 23 लाख के करीब कमाया, तो पूरा हिंदी से कमाई इसकी हो जाती है पाँच सौ पंचानवे लाख, सॉरी पाँच सौ पंचानवे करोड़ और 45 लाख रुपया। और इसका ग्रॉस जो हो जाता है 715 करोड़ रुपया। और ओवरसीज से कमाती है 355 करोड़ रुपया। और जो ये वर्ल्ड वाइड कलेक्शन इसका जो ट्रेड के हिसाब से 1070 है और जो प्रोड्यूसर के हिसाब से है एक हज़ार अड़सठ पॉइंट छप्पन लाख रुपया, मतलब एक हज़ार अड़सठ करोड़ और छप्पन लाख रुपया। तो ये तो 24 का है, लेकिन 25 तारीख का जो, जो ऑक्यूपेंसी के हिसाब से कमाई बता रहे हैं, वो इसकी ऑक्यूपेंसी के हिसाब से कमाई करीब करीब 8 करोड़ और 60 लाख रुपया इसकी कमाई बताई जा रही है कि जो ऑक्यूपेंसी है उसके हिसाब से 8 करोड़ 60 लाख रुपया या 9 करोड़ कमा सकती है। ठीक है, अब इसमें अगर 8 करोड़ 60 या 9 लाख जोड़ देते हैं तो ये पूरे इंडिया से 604 करोड़ रुपया कमा लेती है। उसके बाद इसकी आप ऑक्यूपेंसी भी देख लीजिए। मुंबई में इसको 430 शो मिले थे, उसमें इक्यावन परसेंट जो हाउसफुल है। दिल्ली एनसीआर में चार सौ सत्तासी शो मिले थे, बावन परसेंट ऑक्यूपेंसी हाउसफुल है। अच्छा, पुणे में एक सौ सड़सठ शो मिले, इक्यावन परसेंट ऑक्यूपेंसी है, मतलब फुल है। और बेंगलुरु में 140 शो मिले थे जिसमें अट्ठावन परसेंट की ऑक्यूपेंसी है। दोस्तों ये आंकड़ा याद रखिएगा, क्योंकि अब मैं The Vaccine war पे आऊंगा तो आपको पता चलेगा कि कौन कितना कमाई की। पहले The Vaccine war की मैं ऑक्यूपेंसी की बात कर ले रहा हूं। मुंबई में इसको तीन सौ चौवन शो मिले थे जिसमें 25% की ऑक्यूपेंसी है। उसके बाद इसका दिल्ली एनसीआर में 339 शो मिले, ज़्यादा मिला है। उसके बाद इसका जो ऑक्यूपेंसी है 20% का ऑक्यूपेंसी है। और इसी तरह पुणे में 121 शो है जिसमें 30% की ऑक्यूपेंसी है। और बेंगलुरु में 122 है जिसमें से 28% की ऑक्यूपेंसी है। तो इसके ऑक्यूपेंसी में और इसके शो में कोई ज़्यादा बढ़ोतरी नहीं देखने को मिला। अगर उसके पिछले दिन की तुलना करें, जो इसका सैटरडे था, उसके हिसाब से ये ऑक्यूपेंसी में थोड़ा सा जंप किया है। पहले इसकी ऑक्यूपेंसी ओवरऑल देखा जाए तो 21 पॉइंट, मैं सैटरडे की बात कर रहा हूँ, इक्कीस पॉइंट थर्टी फोर परसेंट था, लेकिन जो अभी का जो आ रहा है उसके हिसाब से ये करीब करीब 25% से लेकर 27% के तक ऑक्यूपेंसी है।
तो ये अपने पहले दिन, मतलब ये चौथे दिन, जो चौथा संडे इसका था, उस दिन इस, ये कमा सकती है दो करोड़ चौबीस लाख रुपया, जो कि इसके पहले तीसरे दिन इसने एक करोड़ सत्तर, सत्तर लाख के करीब कमाए। तो अगर दो करोड़ चौदह चौबीस लाख रुपए इसमें जोड़ देते हैं तो ये अपने चौथे दिन तक ये कमा लेती है। मतलब संडे की कमाई की बता रहा हूं, जहां jawan ने आठ करोड़ साठ लाख से नौ के नौ करोड़ तक का बता रहे हैं, वो ये केवल ये कमा रही है दो करोड़ चौबीस लाख रुपया। तो काफी अंतर है। और अगर ये कमा लेती है तो jawan को बताया, बताया आपको 604 करोड़ चली जाती है, ये पांच करोड़ और सत्तर लाख के आएगी, मतलब बहुत छोटा अमाउंट है। अब आते हैं फुकरे। फुकरे ने अपने तीसरे दिन, मतलब सैटरडे के दिन इसने कमाया था चौदह करोड़ के आसपास, लेकिन संडे को इन तीनों मूवी की तुलना में जो रिलीज हुआ है उसमें सबसे ज्यादा Fukrey 3 ने कमाया। पंद्रह करोड़ और अठारह लाख का एस्टिमेट है जो कमाई कर सकती है। अगर ये पंद्रह करोड़ अठारह लाख इसमें जोड़ते हैं तो इसकी टोटल कमाई जो हो जाती है वो हो जाती है तैंतालीस करोड़ और अठारह लाख रुपया, और वर्ल्ड वाइड में ये पहुंच जाती है पचपन करोड़ और तीस लाख रुपया। मैं चार दिनों में इसकी कमाई है। इसकी जो ऑक्यूपेंसी देखेंगे आप, इसका तीसरे दिन मतलब सैटरडे की जो ऑक्यूपेंसी थी वो मॉर्निंग का बारह परसेंट था, आफ्टरनून का छब्बीस परसेंट था और इवनिंग का इकतीस परसेंट, और जो नाइट का था वो बयालीस से ऊपर था। तो अब उसमें ये बढ़ोतरी हुई है। बढ़ोतरी ये हुआ कि जो मॉर्निंग का शो था वो सोलह परसेंट से ऊपर है, और जो आफ्टरनून का है वो चालीस परसेंट से ऊपर है, और इवनिंग का शो है fifty two point fifty one percent का ऑक्यूपेंसी है। और जो पहले दिन नाइट का शो में बयालीस था वो उनचास पॉइंट फिफ्टी नाइन परसेंट हो गया, मतलब सारे शो की ऑक्यूपेंसी बढ़ गई। तो अब इसलिए इसकी जो कमाई है सैटरडे से ज़्यादा डे संडे में होगी। तो डे संडे में जो एस्टीमेट है वो बता रहा है पंद्रह करोड़ और अठारह लाख रुपए कमाए। अब इसमें पंद्रह करोड़ और अठारह लाख जोड़ देते हैं तो ये हो जाता है तैंतालीस करोड़ अठारह लाख रुपया, जो ओवर वर्ल्ड वाइड में आपको बताया पचपन करोड़ साढ़े पचपन करोड़ के आसपास पहुंच जाती है। अब आता है Skanda. Skanda ने कमाया अपने, जो मैं बता देता हूं, पहले डे में कमाया है ग्यारह करोड़ पांच लाख। ज्यादा हैदराबाद में शो है, चार सौ से ऊपर शो है हैदराबाद में, फिर बेंगलुरु में दो सौ सात है, लेकिन ऑक्यूपेंसी कोई ज्यादा नहीं है, मतलब तीस से और चालीस के बीच में ही है। उसके बाद ये सैटरडे को कमाती है पांच करोड़ और तीन लाख रुपया। मैं ओवरऑल इंडिया की बात कर रहा हूँ कि, कि यहाँ पे हिंदी में इसकी कमाई उतनी नहीं है, तो इसलिए इसको सारा जोड़ के बताते हैं। अब संडे को इसने कमाया है, क्योंकि संडे की हम तुलना कर रहे हैं, छह करोड़ और पच्चीस लाख रुपया। तो पूरा ओवरऑल इसका इंडिया से चार दिनों की कमाई हो जाती है सत्ताईस करोड़ और दस लाख रुपया।
तो ये अभी एस्टिमेट भी लगा रहा है कि डे फाइव में पाँच करोड़ साढ़े पाँच करोड़ कमाएगी, लेकिन हम उस पर अभी चर्चा नहीं करें, हमारा केवल संडे को है। तो हम कहाँ पहुंचे, jawan ने संडे मतलब संडे को कमाया आठ करोड़ साठ लाख से ऊपर कमा रही है, और वैक्सीन और दो करोड़ चौबीस लाख रुपए कमा रही है, और Fukrey 3 पंद्रह करोड़ अठारह लाख रुपए कमा रही है, Skanda जो है छह करोड़ पच्चीस लाख रुपए कमा रही है। अब चंद्रमुखी के बारे में भी बता देता हूँ। चंद्रमुखी ने अपने पहले दिन इसने कमाया था, पूरे इंडिया का लेंगे क्योंकि हिंद ज़्यादा तमिल और तेलुगु में ही कमाई की है, तो हम हिंदी के ऊपर जाएंगे तो वो नहीं होगा। अभी पूरे इंडिया से इसने कमाया है पहले दिन आठ करोड़ पच्चीस लाख रुपया, दूसरे दिन इसकी सैंतालीस परसेंट की कमाई इसकी गिर गई, उसके साथ हो गया चार करोड़ पैंतीस लाख रुपया। तीसरे दिन जो इसका सैटरडे था डे थ्री, वो दिन कमाया इसने पाँच करोड़ और पाँच पाँच लाख रुपया। अब डे आता है फोर, मतलब संडे, सारा मैं तुलना केवल संडे का कर रहा हूँ, तो संडे को ये कमा लेती है छः करोड़ आठ लाख रुपया। मतलब अगर देखा जाए अब इसकी वर्ल्ड वाइड जो कलेक्शन हो जाती है चौबीस करोड़ और पैंतालीस लाख रुपया हो जाता है। तो अब देखिए कि मैंने जो तुलना किया था jawan का आठ आठ करोड़ से लेकर नौ करोड़ तक, The Vaccine war दो करोड़ चौबीस लाख रुपया, और Fukrey 3 पंद्रह करोड़ अठारह लाख रुपया, और Skanda जो है छः करोड़ पच्चीस लाख रुपया, और ये कमा लेती है छः करोड़ आठ लाख रुपया। तो करीब करीब अगर विनर देखा जाए तो आज भी संडे के हिसाब से फुकरे विनर है, लेकिन अगर देखा जाए तो jawan इतने दिनों से चल रही है तो रियल में विनर वही है, क्योंकि jawan का ये आपको कौन सा दिन है मैं बता देता हूं। jawan का जो है ये पच्चीसवां दिन है संडे, तो आप पच्चीसवां दिन की अगर Day 4 से तुलना करें जो नई लोगों से तो बहुत बड़ा बात है। अपने पच्चीसवें दिन में भी ये सेकंड नंबर पे कमा के होती है, मतलब आठ करोड़ आठ लाख से लेकर नौ करोड़ तक एक कोई बहुत बड़ा बात है। आप बताइएगा ये वीडियो कैसा लगा, क्योंकि आपके कमेंट का मैं इंतजार करूंगा, और ऐसे ही बने रहिए हमारे वीडियो के साथ और पूरा वीडियो जरूर देखा कीजिए। आप लोगों से मैं वीडियो के अंत में एक निवेदन करना चाहता हूं कि देखिए, मैं जो वीडियो बनाता हूं काफ़ी रिसर्च करने के बाद बनाता हूं, और केवल वीडियो बना के केवल डाटा ही नहीं देता, उसके हिसाब से मैं प्रयास करता हूं कि उसकी एनालिसिस किया जाए कि भाई ये पिक्चर लॉन्ग रन तक कितना जाएगी। क्योंकि अभी कोई भी, कई बार क्या होता है कि कई मूवी होती है जो वीकेंड में या अपने स्टार्टिंग में अच्छे बिजनेस करती है, लेकिन लॉन्ग रन जाते जाते वो पिक्चर की कमाई बंद हो जाती है, या एक हफ्ते के बाद वो पिक्चर गिर जाती है। अब आपने कई एग्जाम्पल दिए, ब्रह्मास्त्र हो गया, आदि पुरुष हो गया, मैं काफ़ी एग्जाम्पल दे सकता हूँ।
तो इसलिए हमारा काम है एनालिसिस करना। ये मतलब ये डे वाइज और वीक वाइज जो कमाई करती है तो उससे क्या हम निकाल सकते हैं कि मूवी कितने दिन तक चल सकती है। इसलिए अगर किसी को लगता हो कि थोड़ा वीडियो ज़्यादा लग रहा है तो मैं पूरा कंपेयर करता हूँ एक एक डे का दूसरे डे से, उसके पिछले डे से मैं उसने कितना कमाया था, अभी उसने कितना कमाया, उसकी इसके पहले क्या ऑक्यूपेंसी थी, आज क्या ऑक्यूपेंसी है। तो मैं प्रयास करता हूं कि आपको एक आइडिया मिले कि इस ऑक्यूपेंसी से और ये शो काउंट से आप आइडिया लगा दें कि पिक्चर कहाँ पे आज खड़ी है। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। धन्यवाद।